तो दूसरी में बात करने वाले Muthoot Finance के बारे में और 1700 के लेवल से गिरते गिरते ये स्टॉक अभी आपको 1330, 1350 के आसपास भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर तो स्ट्रक्चर क्या बनना है, यहाँ पर आपको एक फॉलिंग वेज बनता हुआ देखने को मिल रहा है, ठीक है, जो कि हमें एक बोली सिग्नल का यहाँ पर मतलब एक रिवर्सल दिखा सकता है। किस तरह से दिखा सकता है, तो अगर यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आता है, ठीक है, अब और समथिंग अराउंड 1400 के आसपास तो 14 रोड के ऊपर हम बाइंग करके चल सकते हैं। पहला टारगेट हमारा होगा वो यहाँ पर होगा 1550 का, 1550 से 1580 और सेकंड जो हमारा होगा वो यहाँ पर होगा। 17 मिनट का तो काफ़ी अच्छा स्ट्रक्चर यहाँ पर बना हुआ है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखकर चलनी है। अभी तो सर यहाँ पर ये जीस लेवल के ऊपर खड़ा है, ठीक है, वो पिछला रेजिस्टेंस भी है। अगर आप देखो तो 1350 का ये जो है पिछला रेजिस्टेंस भी है, जहां से हमें एक बड़ा फॉ देखने को मिला था, लेकिन यहां पर भी एक राउंडिंग बॉटम बना के वापस से स्टॉक ने एक अग्रेसिव ब्रेकआउट यहां पर दिया था। तो अभी तो Muthoot Finance में काफ़ी अच्छी बाइंग ओपन से मुझे यहां पर दिख रही है। वैसे रिस्टोर इश्यू के रिगार्डिंग भी ये स्टॉक काफ़ी अच्छा ही है। प्लस यहाँ पर आपको इन फ्यूचर स्प्लिट भी मिलने वाला है, ठीक है, और शायद से इस बार के रिजल्ट के साथ साथ ये अनाउंसमेंट भी हमें देखने को मिल जाए। तो हम यहाँ पर सिर्फ करते हैं कि हर क्वार्टर में यहाँ पर कुछ ना कुछ तो अनाउंसमेंट हमें देखने को जरूर मिले, क्योंकि तो स्प्लिट का अनाउंसमेंट हुआ था लेकिन फिर वो पोस्टपोन किया गया है। अभी तक तो हमें उसका कुछ कंफर्मेशन आता हुआ देखने को नहीं मिला, तो देखते हैं कि क्या इस क्वार्टर में हमें उसका कंफर्मेशन आता हुआ देखने को मिलता है या नहीं। अगर मिला तो यहाँ पर बहुत ही बड़ी रैली यहाँ पर आ सकती है। ऑलमोस्ट अप टू ये स्टॉक यहाँ से 2000 तक के लेवल को टच करते हुए देखने को भी आपको मिल सकता है। प्लस उसे यहाँ पर कंपनी की बात करें तो ऑर्डर फॉर्म में कंपनी की ऑर्गेनिक ग्रोथ काफ़ी अच्छी यहाँ पर हुई है। तो अल्टीमेटली हमें क्वार्टर के रिजल्ट में भी काफ़ी बड़ा इंप्रूवमेंट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। वांट टू फाइनेंस फ्रंट तो डेफिनेटली मोटर फाइनेंस आपके यहाँ पर वर्ष इसमें जरूर होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपको आने वाले टाइम में कुछ बड़ा एक्शन देखने को जरूर मिलेगा। तो दूसरी ओर हम यही करते वीडियो कॉल लगाओ प्लीज लाइन पे चैनल सब्सक्राइब जरूर लेना।